दो हज़ार उन्नीस का रण शुरू हो चुका है और इसी के साथ एक सवाल भी सामने आकर खड़ा हो चुका है कि आखिर जब CONGRESS की बात की जाती है तो CONGRESS की गुटबाजी से क्या इस बार के सिटिंग एम एल ए एक बार फिर से अपनी यही सीटें वापस निकाल पाएंगे या नहीं। इसको लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है तिगांव विधानसभा क्षेत्र से एक बार फिर से प्रत्याशी ललित नागर जी। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका are nine T V पर।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
सर, सवाल यही है कि जब CONGRESS की बात करते हैं तो ऐसे में देखा जाए तो फिलहाल दो इंजन की सरकार है, चाहे सेंट्रल की बात की जाए या राज्य की बात की जाए, लेकिन एक बार फिर से उन्हीं नामों को रिपीट करने की बात की गई है। आपको लगता है एक बार फिर से लिया गया दाव असर दिखाएगा?
नहीं, बिल्कुल असर दिखाएगा। जो जो हमारे कैंडिडेट डिक्लेयर किए हैं या करने जा रहे हैं वो बिल्कुल अपने आप में मजबूत कैंडिडेट हैं और चुनाव जीतेंगे और HARYANA प्रदेश में सरकार बनाएगी CONGRESS पार्टी।
ललित जी, जनता के बीच में क्या मुद्दे लेकर जाने वाले हैं? क्योंकि अगर मैं बीजेपी की बात करूं, सबका साथ सबका विकास की बातें करती है, साथ ही साथ अगर देखा जाए तो आवास, शिक्षा, तमाम सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर वो जमीन पे उतरे हैं। CONGRESS के लिहाज से इस बार के वो मुद्दे क्या रहने वाले हैं?
देखिए, दो हज़ार पाँच से और दो हज़ार दस तक हमारी CONGRESS की सरकार रही थी। उस समय हमारे बहुत सारे ऐसे काम हुए थे कि जिसको भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में HARYANA नंबर वन बना दिया था। अगर मैं केवल फरीदाबाद की बात करूं, कई कई हजार करोड़ रुपए के ऐसे काम कराए गए जिनका आज फरीदाबाद की जनता आनंद ले रहे हैं।
महापरिवर्तन रैली होती है, अशोक तंवर नहीं वहां पे मौजूद होते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की मौजूदगी होती है, कई बार तिलक तेवर नजर आते हैं। हाल ही में घोषणा पत्र को लागू लागू करने को लेकर भी बातचीत चल रही थी, उनका साफ तौर पर कहना था कि मुद्दे पर डिस्कशन हो चुका है, बार बार बैठक की जरूरत क्या है। ये सारी बातें कहीं ना कहीं तो इशारा करती है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आज सारा कार्यकर्ता एकजुट है। आपने लोकसभा के अभी मीटिंग्स देखी होंगी, थे तो वो कार्यकर्ता सम्मेलन, लेकिन कार्यकर्ता सम्मेलन ना रह के वो बहुत बड़ी रैलियां बन गई और उससे पता लगता है कि आज कितना जोश है, उत्साह है लोगों में और दोबारा CONGRESS को HARYANA प्रदेश की जनता लाना चाहती है।
शुक्रिया सर are nine T V से खास बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ ललित नागर, जिनका साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी झूठ और जुमलों की राजनीति से जो है आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन ये तो परिणाम ही तय करेगा कि इस बार सिंहासन और तख्त पे कौन बैठता है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं भावना, are nine T V, Faridabad.